कुछ इस तरह हमारा ऑटो स्विच रहता है। इसमें एक पॉइंट ऑटो का रहता है, एक मैनुअल का रहता है। तो आपको मैनुअल पे रखना है इस ऑटो स्विच को जब आप 2 phase पे चला रहे हो। साइड का, इस साइड का नहीं आ रहा या इस साइड का नहीं आ रहा है, तो आपका उस पोजीशन में आपका जो starter है ये बटन से वर्क।
हेलो फ्रेंड्स नहीं करेगा।
स्वागत है आपका फिर से हमारे एक नए video में। तो जैसे कि दोस्तों आपने देख लिया होगा थंबनेल और टाइटल कि किस तरह 3 phase की मोटर 2 phase में चलाई जाए दोस्तों। तो इस video में हम यही बात करने वाले हैं दोस्तों कि किस तरह से तीन 3 phase की जो मोटर रहती है दोस्तों हमारी, वो 2 phase में कैसे चलाए और किस तरह से चलाया जाता है और कैपेसिटरों का कनेक्शन किस तरह से होता है, वो इस video में हम पूरा बताने वाले हैं आपको दोस्तों। तो video पे बने रहे, video बहुत ही बढ़िया होने वाला है और बहुत ही नॉलेजेबल होने वाला है दोस्तों, जिसमें आपको सीखने को मिलेगा। आप आराम से किसी भी मोटर को, वो चाहे आपकी ओपन वेल मोटर हो या वी सिक्स मोटर हो, बोरवेल की मोटर हो, जो भी 3 phase की मोटर है दोस्तों, आप उसको 2 phase में चला सकते हो बहुत ही आराम से और बढ़िया वही पानी आपकी मोटर देगी दोस्तों। तो चलिए बताते हैं दोस्तों आपको। तो दोस्तों इससे पहले आपको आपसे एक रिक्वेस्ट है हमारी, अगर आपको हमारा video पसंद आए तो video को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर दिए ताकि आने वाले नए video को नोटिफिकेशन मिलते रहे दोस्तों। हम आपके लिए ऐसे ही हेल्पफुल video लाते रहते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों सबसे पहले तो हम आपको हमारे जो capacitor है वो बता देते हैं। देखिए हमने capacitor लिए हैं इसमें, ये देखिए एक हमने capacitor लिया है 50 एम एफ डी का, ये देखिए एक 50 का लिया है, दूसरा भी दोस्तों हमने एक 50 का लिया है और एक दोस्तों हमने 36 का लिया है। ये देखिए अब इन तीनों का पहले तो सबसे पहले हमको कनेक्शन करना होगा और किस तरह करना होगा वो भी आपको बताएंगे। तो इस video में आपको पूरा डिटेल में समझाने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। अगर आप एक बार देख लोगे तो आसानी से किसी भी 3 phase की मोटर को 2 phase में चला सकते हो दोस्तों। खास करके आपकी बोरवेल की जो मोटरें आती है 5 HP, छः HP, आठ HP, दस HP, चार HP, सभी को आप चला सकते हो दोस्तों आसानी से। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले तो देखिए हमने ये 3 capacitor लिए हैं इस तरह से, और तीनों capacitor में हमारे दो दो वायर निकले हुए हैं हर capacitor में से। तो हमको क्या करना है, सबसे पहले एक capacitor का एक तार लेना है, दूसरे का एक लेना है दोस्तों। ये देखिए दूसरे capacitor का एक तार ले लेंगे और इसी तरह तीसरे का भी एक तार ले लेना हमको। कोई सा भी एक तार, तीनों capacitor के एक एक तार लेके आपको आपस में मिला लेना है इस तरह से।
ये देखिए, ये हमने तीनों के, तीनों capacitor के एक एक तार लेके आपस में मिला के एक तार बना लिया इसका दोस्तों। इसी तर प्रकार दोस्तों जो हमारे तीन तार और बचे तीनों capacitor में से एक एक दोस्तों, उनको तीनों को भी हमको आपस में जोड़ देना है। तो इनको भी हम आपस में जोड़ देंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से हमने एक capacitor का कनेक्शन कर दिया दोस्तों इस तरह से। अब ये हमारे टोटल कितने दो तार बचे हैं दोस्तों। अब हमको क्या करना है दोस्तों इसमें, ये देखिए सब हम इस तरह के दो तार लेना है हमको। ये देखिए दो तार के टुकड़े ले लेंगे हम। कुछ इस तरह से हमने देखिए दो तार के टुकड़े ले लिए। आप किसी भी कलर के ले लीजिए, थोड़े हेवी लीजिए दोस्तों, ये तो हमने आपको बताने के लिए ये वाले लिए हैं। आप फो, फोर एम एम के ले लीजिए इसमें तो बहुत बढ़िया रहेगा। तो चलिए ये दो इस तरह का तार लेना है हमको और एक एक तार दोनों में हमको मिला लेना है दोस्तों, इस तरह से जोड़ देना है। ये देखिए एक तार हमने इसमें जोड़ दिया है ये वाले सिरे में हमारे, और दूसरा जो तार एक और फिर हम लेंगे उसको हम दूसरे वाले सिरे में जोड़ देंगे इस तरह से। जोड़ने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे टेपिंग कर लेना है। तो इस पे दोस्तों आपको टेपिंग अच्छे से कर लेना है। टेपिंग इसलिए कर लेना दोस्तों ताकि आपको करंट वगैरह नहीं लगे, सेफ्टी रहे आपकी, इसलिए आपको इस पर टेप कर लेना है। आपके दो सिरे ये इस तरह से तैयार हो गए हैं। ये देखिए इस तरह से आपके दो सिरे निकाल लिए। ये हमारा कनेक्शन का कैपेसिटरों का कनेक्शन हो गया दोस्तों। और ये हमने तीनों रनिंग capacitor ही लिए हैं दोस्तों, आपको बता दें हमने इसमें स्टार्टिंग capacitor नहीं लिए हैं, आपको स्टार्टिंग capacitor की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी दोस्तों। तो देखिए ये दो सिरे निकाल लिए हमने, इस पर आपको टेपिंग कर देना अच्छे से। ये अभी हम इस पर अभी हम दोस्तों टेपिंग नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमको केवल आपको दिखाना है, हम अभी इस पर लाइट में यूज़ नहीं कर रहे हैं, इसलिए इस पर टेपिंग नहीं कर रहे हैं। तो चलिए ये तो हमारे capacitor का कनेक्शन हो गया कुछ इस तरह से। अब इनको हम थोड़ा साइड कर देते हैं। ये देखिए हमारे ये दो तार इनमें से निकले हुए हैं। अब हम आपको starter लेते हैं दोस्तों और starter में दिखाते हैं किस तरह से हमको तार लगाना, कहाँ पे हमारा कनेक्शन करना है इसका दोस्तों, कैपेसिटरों का। ठीक है दोस्तों, ये देखिए, तो देखिए कुछ इस तरह से दोस्तों हमारा starter रहता है और हम आपको starter में ही इसका कनेक्शन करके दिखाएंगे और starter चलेगी आपकी मोटर, कोई दिक्कत नहीं आएगी, प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो देखिए दोस्तों इसमें ऑटो स्विच नहीं है अभी हमारा लगा हुआ। अगर आपका ऑटो स्विच भी लगा हुआ रहेगा तो भी सेम हम जो कनेक्शन करके दिखा रहे हैं वैसे ही आपका कनेक्शन रहेगा दोस्तों। सेम वही कनेक्शन आपको करना है, सेम वहीं पे आपको तार लगाना है। तो देखिए दोस्तों ये कुछ starter हमारा इस तरह से रहता है। ये हमारे तीनों फेस के तार हो गए, ठीक है।
ये हमारे एक, दो, तीन हमारे तीनों फेस के आए हैं, ये यहाँ से कटआउट में से, ठीक है। और यहाँ पे हमारे केबल के लगते हैं जैसे कि दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, तार हमारे टोटल जैसे के जैसे लगे रहेंगे, जैसे 3 phase में हमारे रहते हैं दोस्तों। अब मान लो कि हमारा थोड़ी देर के लिए बीच वाला फेस उड़ गया, ठीक है, या बीच वाला फेस हमारा नहीं आ रहा है, राइट साइड के हमारे आ रहे हैं, तो हमको क्या करना है, ये वाला हम बीच वाला फेस कटआउट इसका निकाल लेंगे। ये देखिए, ये आपको निकाल लेना है दोस्तों। अगर आपके कटआउट लगे हुए हो तो इसको निकाल लेना है, एक कटआउट जो फेस आपका नहीं आ रहा, ये जैसे बीच वाला नहीं आ रहा, साइड वाला नहीं आ रहा, तो उसका भी बताएंगे दोस्तों हम आपको आगे। अभी अगर मान लो बीच का नहीं आ रहा है, तो देखिए दोस्तों ये बीच वाला फेस अगर हमारा नहीं आ रहा है, दो फेस हमारे राइट साइड के आ रहे हैं, ठीक है। हम आपको बता दें, देखिए हमारा ये वाला जो ब्लू वाला वायर है, ये हमारा ये वाला ब्लू वायर है यहाँ पे आया है दोस्तों। ये येलो वायर जो है हमारा बीच वाला, ये हमारा बीच में आया हुआ है, और रेड वाला वायर जो हमारा यहाँ पे, यहाँ से यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है। अब हमारा बीच वाला फेस नहीं आया तो देखिए ये हमने यहाँ पे capacitor रख लिए हैं, ये वही हमारे capacitor है सेम जैसे कि आपको बताया, और ये हमारे दो सिरे जो निकाले थे दोस्तों। तो आपको क्या करना है, जो फेस हमारा एक बंद है दोस्तों उसका कटआउट निकाल लेना आपको। ये देखिए बीच वाला ये निकाल लिया हमने इस तरह से, और एक तार हमको इसमें बीच वाले में लगा देना है इस तरह से। ये देखिए हमने बीच वाले फेस में कहाँ पे लगाया है, जहाँ पे हमारा starter साइड में आ रहा है दोस्तों तार। और दूसरा वायर जो है हमारा capacitor का दोस्तों, वो हमको इसके पास वाले कटआउट में लगा देना। आप चाहे तो इसमें लगा सकते हो, आप चाहे तो इसमें लगा सकते हो, क्योंकि हमारे दोनों में फेस आ रहे हैं। आपको एक तरीका और बता देते हैं, आप बल्ब से, आप बल्ब से दोस्तों फेस ज़रूर चेक कर लीजिएगा, कौन से आ रहे हैं हमारे, कौन से नहीं आ रहे हैं। और जो फेस आपका तेज़ आ रहा दोस्तों, ये अगर तेज़ आ रहा तो इसमें लगाइए दूसरा तार, और ये तेज़ आ रहा तो इसमें लगाइए। तो ये जो एक तार तो हमको जो फेस हमारा बंद रहता है उसमें लगा देना है, और दूसरा हमको जो भी तेज़ आ रहा हो फेस दोस्तों उसमें लगाना है। अब जब आप मोटर को ऑन करोगे तो आपकी बटन से ही ऑन होगी दोस्तों। अगर आपका ऑटो स्विच लगा होगा तो आपको ऑटो स्विच को मैनुअल पर, मैनुअल पर रखना है दोस्तों। ये देखिए हम आपको ऑटो स्विच भी दिखा देते हैं। कुछ इस तरह हमारा ऑटो स्विच रहता है, इसमें एक पॉइंट ऑटो का रहता है, एक मैनुअल का रहता है। तो आपको मैनुअल पे रखना है इस ऑटो स्विच को जब आप 2 phase पे चला रहे हो। और मैनुअल पे रखने के बाद में आपको, आप इस बटन से मोटर को on off कर सकते हो आप दोस्तों। ये ग्रीन वाला दबाओगे तो आपकी मोटर ऑन हो जाएगी और इससे आपकी मोटर ऑफ हो जाएगी। पर दोस्तों इसमें एक पोजीशन और बनती है, वो भी आपको बता देते हैं। जैसे कि ये तो हमारा मान लो कि बीच वाला फेस ख़राब हुआ, बीच वाला फेस नहीं आ रहा था और साइड के आ रहे हैं, तो आपका जो starter है बटन से वर्क कर रहा है, स्विच जो हमारे जो बटन रहते हैं उससे वर्क कर रहा है। अगर साइड का जो फ्यूज़ अगर उड़ जाएगा दोस्तों, अगर साइड का नहीं आ रहा और ये दोनों आ रहे हैं फ्यूज, तो उस कंडीशन में क्या होगा दोस्तों, आपका जो starter है वो बटन से नहीं वर्क करेगा। ये आपको बता दे, कोई सा भी अगर साइड का, इस साइड का नहीं आ रहा या इस साइड का नहीं आ रहा है, तो आपका उस पोजीशन में आपका जो starter है ये बटन से वर्क नहीं करेगा। केवल आपका वर्क उसी टाइम करेगा starter हमारा बटन से दोस्तों, जब आपका बीच का फेस नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, बीच का फेस नहीं आएगा तो आप बटन से चला सकते हो, और अगर साइड का नहीं आ रहा तो उसका भी हम आपको बता रहे हैं उसका क्या करना है आपको। अगर साइड का मान लो थोड़ी देर के लिए हमारा ये फेस आ रहा है, ठीक है, ये हमारा आ रहा है और ये नहीं आ रहा है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, तार तो आपको एक हमारा जो फेस नहीं आता उसमें तो आपको लगाना ही लगाना है, ये देखिए इस तरह से, और दूसरा तार हमारा जो भी हमारे फेस जो ज़्यादा आ रहा है, तेज़ आ रहा है, जिसमें वोल्ट ज़्यादा है, उसमें आपको लगा देना है, चाहे वो साइड का हो या बीच का हो, ठीक है। तो ये दोनों वायर हमने इस तरह से लगा देना है। अब आपकी दोस्तों मोटर तो इससे नहीं चलेगी, स्विच से वर्क नहीं करेगा, पर आप इस तरह से जो आप टेका लगाना बोलते हो या कुछ भी बोलते हो, इस तरह से दबा के रखना पड़ेगा आपको, और यहाँ पे पेचकस वगैरह डाल के आप चला सकते हो। तो उस तरह से आपकी मोटर चल जाएगी दोस्तों, अगर साइड का भी फेस नहीं आ रहा है तो उस पोजीशन में। पर ये दोस्तों मोटर चलाने का तरीका गलत रहता है, तो अब हम आपको बताएंगे क्या करना होगा आपको। उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, अगर मान लो ये हमारा फेस नहीं आ रहा है, ठीक है, और ये हमारा आ रहा है, मतलब कि हमको कुल मिला के इस दोनों साइड साइड के फेस आना चाहिए दोस्तों, हमारा बीच वाला बंद रहेगा तो चलेगा। तो आपको क्या करना है दोस्तों, अगर मान लो ये वाला फेस आपका नहीं आ रहा है तो इसको आपको निकाल के यहाँ पे कर देना है और इसको यहाँ पे लगा देना है, तो आप इजी तरीके से बटन से चला सकते हो। मान लो थोड़ी देर के लिए आपका ये फेस नहीं आ रहा है और ये दोनों फेस आ रहे हैं, ये और ये दोनों आ रहे हैं और ये नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है, अगर आपको टेके से चला सकते हो तो ठीक है, चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। नहीं तो आपको अगर बटन से ही on off करना है तो आपको क्या करना है, ये वाला फेस हमारा बंद है, बंद वाला फेस हमारा बीच में लगा देना है और बीच का जो चालू फेस है हमारा वो साइड में लगा देना है। तो इस तरह से आप को चला सकते हो दोस्तों। तो इस तरह से आप इसको बटन से भी वर्क करवा सकते हो। starter हमारा बिल्कुल बटन से काम करेगा और आपकी मोटर भी वही पानी देगी, सेम जो 3 phase पे देती है। तो ये दोस्तों आपको करना होगा, ये आपको हमने बता दिया फार्मूला इस तरह से। और कोई सा भी फेस उड़ाओ दोस्तों, आपके पास में दो फेस आना चाहिए केवल, आपकी मोटर capacitor से इस तरह से चलाओगे तो चल जाएगी, बहुत ही बढ़िया तरीके से आपकी मोटर वर्क करेगी दोस्तों।
तो ये दोस्तों, अब रहा बात दोस्तों capacitor ओं की, capacitor हमको कौन सी मोटर में कितना लगाने हैं। तो दोस्तों आपको capacitor आपकी मोटर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से लगाने होंगे, क्योंकि हर कंपनी की मोटर capacitor में, हर कंपनी की मोटर में capacitor कम ज़्यादा लगते हैं दोस्तों। तो आप लगा के देख सकते हो, कम ज़्यादा करके भी देख सकते हो दोस्तों। कोई मोटर आपकी 50-50 के दो capacitor से भी चल जाएगी, कोई मोटर आपके 50 और तीन capacitor भी लगेंगे 50-50 के। तो आपको क्या करना है, अगर आपकी मोटर मान लो ये तीन capacitor लगाए और नहीं चली, हमने जैसे दो पचास के और एक छत्तीस का लगाया, आपकी मोटर अगर नहीं चल रही है या पानी कम दे रही है, तो आपको तीसरा capacitor भी जो छत्तीस का वो निकाल देना है और उसको पचास का कर लेना है। और एक बात की ध्यान रखना है दोस्तों, आपको जितने भी कम capacitor से आपकी मोटर चले उतने कम capacitor से आपको चलाना, उतनी बढ़िया आपकी मोटर सही सर्विस देगी और आपकी मोटर में कोई परेशानी भी नहीं आएगी, दिक्कत भी नहीं आएगी। तो इस तरह से दोस्तों आपको 3 फेज़ की मोटर को आप 2 फेज़ में चला सकते हो, 2 फेज़ में, वो चाहे आपकी ओपन वेल मोटर हो, पनडुब्बी मोटर हो, या फिर बोरवेल की मोटर हो, वी सिक्स हो, वी सेवन हो, वी एट हो दोस्तों, कोई सी भी मोटर आप इस तरह से आसानी से चला सकोगे दोस्तों। तो आई होप तो दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। हमने आपको इसमें पूरी जानकारी दी है कि 3 फेज़ की मोटर को आप 2 फेज़ में किस तरह से चलाएं और बिल्कुल आपकी बहुत बढ़िया तरीके से वर्क करेगी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज के video में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए bye, thank you for watching my video.